प्रेस्ट बेल आइकन और यूट्यूब आप जैहिंद दोस्तों आप सभी का हार्दिक सौगत है जैहिंद रियक्शन्स पे आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छ होंगे तो आज आपके लिए टेस्ट एक इंट्रस्टिंग और बहुत ही नॉलेजबल वीडियो लेकर आए जिसमें आप देखेंगे पाकिस्तान के मश्वर पतरकार आर्जू काजमी जी को जिनके स्पेशल गेस्ट होंगे भारत के पूल राजदूत मेरे परसनल फेएरिट और ग्यान से भरपूर दीपक वोरा साब तो ये वीडियो काफी इंट्रस्टिंग होगी आपक जान को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपने से लेटेस्ट नॉलेजबल और दमदार वीडियो लाते रहें जैहिंद जैभारत साथ है जी आपके जाने पैचाने अमबैसिडर दीपक वोरा सर बहुत शुक्रिया सर क्या पाएं थैंक यू सो माच आपने बुलाया है बहुत अच्छा लग कर दिनों के बाद मैं अपने बेटी से मुलाकात फिर से कर रहा हूं थैंक यू सो में सर सबसे पहले हम बात करें पी आम मोदी के विजिट की जो उनोंने अमेरिका का विजिट किया है आप कैसे दिखते हैं उसको राइट सबसे पहले तो आपको बता दू मेरे बाल भी बहुत गने हैं मैंने बाला जी को और पित किये थे तिरूपदी की जो भगवान है जो भगवान श्री कृष्ण के अ मैं आपको एक चीज़ और बादाना चाहता हूं बेटा कि जब मैं अक्सर बात करता हूं तीन करोड लग भग भारत प्रासियों से मेरे वारता लाप होई हैं कांवर्शेशन होई हैं आइधर वर्चुली और इन-परसन और मैं जो प्रेजिटेशन करता हूं हमेशा उनके अगर आप रामायन से वाकिफ हैं तो बेसिक कहानी यह है कि एक राजा दूसरे राजा की पतने का अपरण कर लेता है अब जिसकी पतने का अपरण होता है वो अपने टॉप स्पाई को बोलता कि पता लगा वो कहा है तो उसके सोर्से कहते हैं एक छोटे से द्वीप में वो फसी हुई है तो यह चला जाता है जिस टॉप स्पाई मास्टर है कहता है मैं खुद देखे आऊंगा तो एक जगह है राम एश्वरम राम एश्वरम दक्षिन भारण है वहां बैठके बड़ा उदास क्योंकि यह जो छोटा सा द्वीप है यह सो कोस यानि तीन सो किलोमीट दूर है वहां से कैसे जाए आप 15,000 साल पहले ना सम्मलींस थी ना पानी के जहाज थे ना हलिकॉप्टर से वोटेवर तो फिर उसके साथ उसका एक साथ ही है भालू जिसका नाम है जामवन और जामवन उससे कहता है हनुमान अपनी ताकत याद कर तो बेटा हनुमान अपन राजा ने उसका अपरेंट किया था उसके घर में घुस के मारता आग लगा देता है ना इकॉल दिस दे जामवन इफेक्ट जो भारत में हो रहा है क्या मैं देख रहा हूं भारत में और फिर हम प्रियम की विजिट की बात करते हैं एक सेल्फ कॉंफिदेंस अन्बलीवबल मैं तो समझता हूं कि नरेंदर मोडी हर भारत वासी के लिए जामवन है हमारी ताकत उसने हमें याद करा दिये दूसरा है आत्मसमान सेल्फ रिस्पेक्ट बेटा वो जमाना चला गया अजी हम बड़े गरीब हैं हम यह हैं हम वह सब चला गया और अगर यहां चाटा से यहां लोकल टैक्सी से आप जिस टैक्सी ने आना था नहीं आए को पता नहीं क्या हो गया मैं मेट्रो लेकर चला गया क्या फरक पड़ता है इस वह सिंपल एग्जांपल ऑफ आत्मधिर प्राइमिनिस्टर मोडी नरेंदर मोडी एक चीज जो मैं महीं मानता हूं कि और बार चौट के आई है हमें नेच चाहिए लेकिए कितने साल तो उन्होंने वीजा नहीं दिया नरेंदर मोडी को अमेरिका लेकिन जब वो प्रधान मंत्री बने उन्होंने बोला चलिए मैं तो जाता हूं क्योंकि मैं भारत के लिए जा रहा हूँ अपने लेने मैंने अ वो जो बुढ़न साहब है मैं उनको बुढ़न कहता हूं जो बाइडन साहब को तब मेराकल पचास पचासी या च्छासी साल के और वो बूल जाते हैं तो उन्हों अपने घर ले गए और उनका घर विल्मिंग्टन डेलावेर में मैं ग्या हूं मैंने वह घर भी देखा हू उनको वहां ले गया बातचीत हुई बातचीत से पहले उन्होंने तीन सौ एंटीक्स भारत के दिखाया अपने घर में उनके घर में डिस्प्ले हो रही थी जो उन्होंने भारत को लौटा दिये बेटा अभी तक अमेरी विरासत हेरिटेज की छे सौ मूर्तियां और बाकी वकित रूशए, बाकी देश हो ने कियेंहे और जिसने सबसे बड़ी चोरी कीति ती बृतिन, उसने सोला वापस की हैं, कमीने हैं, चोर हैं अपने पास रखनाशा चाहते हैं हर चीज को जोından, हमिसे बाकी कॉलिनी से चुडा हैं, ज Nep बूखल सो爸 कानौन डे निकाल देते थ we will be friends और हम यह साथ करेंगे यह साथ करेंगे अब इसमें एक चीज और बताना चाहता हूं जब मैं अमेरिका में पोस्टेट था तो मैं लेक्चर्स अटेंड करता था जॉन मेर्शाइमर यू उनिवेस्टी अफ शिकागो के प्रोफेसर है बहुत बड़े international affairs के expert है और दूसरा Jeffrey Sachs तो economist है मेरी तरह आपने नाम सुना हुआ है वो तो world class economist है इन दोनों की round table discussion मैं बड़े ध्यान से सुन रहा था आपका जैसे मैं सुनता हूं YouTube पे तो उनका भी सुन रहा था तो उसमें subject ये था should India be an ally of the United States और Jeffrey Sachs बोला यहां John मेर्शा में को याद नहीं है देखे टाइगर आप लोग ally की बात मत करिये अब his exact words India is a superpower treat India as an equal दोस्त बनेगा वो ally शलाई उसको भूल जा India is a superpower I was very impressed कि ये लोग अब समझने लगे कि वो भारत नहीं है जो डरता था जब आपके कुछ चैनल पे मैं देखता हूं बेटा which surprises me वो कहरें अमेरिका ने तो कार्थ ब्रॉंश खुली चिथी खुली जो है permission दे दिया भारत को अरे अमेरिका कॉन होता है मुझे permission देने वाला यह भूल जाए है यह बहुत पुराना इतिहास है यह नया इतिहास है So the first thing was bilateral उसके बाद Quad की meeting में Quad की meeting में बहुत से नए initiatives हम लोग ने डिसकास कि वो आप सब जानती है Google पे देख सकते हैं लेकिन मेरे इसाब से जो सबसे महत वो पून था मेरे 80 साल की दादी की दादी वहां रहती है ना New York में उसको United Nations कहते है अब तो मरने वाली है तो वहां पर एक sentence था We will reform the UN Security Council by expanding permanent and non-permanent categories यह बहुत से लोगों ने notice किया शायद समझने पाई इस का महत्व उसके हम non-permanent and permanent categories को expand करें अभी तक तो पंचा आये था यह पांच कौरों वहां पर बैटे हुए पांच बदमाश कुछ होने नहीं देते तो उने का expand करेंगे Asia, Africa, Latin America से हम और countries को लाएगा देखिए कितनी अच्छी चाल है लोग कहते है यह भारत ने किया चलिए आप कहते हैं तो मैं मान लेता हूं कि हमने जब कहा है कि Global South के देश आएंगे तो चाइना भी कुछ नहीं कर पाएगा वो तो आपने आपको लीडर कहता न Global South का चुप चाप बैठ जाएगा कुछ नहीं कर पाएगा अगर कुछ किया सारी दुनिया बोलेगी तुम Global South के दोस्त नहीं हो उसको अभी तो हमने गोल्ड मेडल जीता है Men and Women Chess में वो दोनों मेडल्स दोनों ट्रोफिस भारत में आ गई है चतुरंग तो भारतिय है और चीन को में यह कहूंगा शामत अंग्रेजी में कहते हैं चेकमेट आप चुप-चाप से बहुत है तीसरी चीज जो नहीं की मैं उन्होंने सी-ओ से बात कि अबरिकन कापनी कापनी काउन से अरिया में हाई टेकनालोजी आप लुग ने पॉजिटिव रिस्पोंस दिया फिर उन्होंने बातचीत की भारतिये समधाय के लोगों से बेटा मैं आपको इतना कह सकता हूं बिजली थी उस हॉल में जब मोधी साब वहां गुजवे और यह भी इतने अच्छे हैं सब को नमस्ते की सब के साथ बड़े प्यार से बातचीत की उनको तो लिजाना पड़ा था वहां से हम लोगों को नहीं तो वह तो दो गंटे और बैठते से रहते लोग उनके साथ वहां से पिर वो चले गए और फाइनली जो यह यह यूएन क सबसे अच्छा फ्यूचर होगा उसकी जगा कोई और संस्ता आएगी तो वहां पर भी उन्होंने कहा कि हमारी क्लेक्टिव ताकत बैटल फीर्ड पर नहीं लेकिन हम लोग साथ जुड़के क्लाइमेट चेंड यह वो सारी चीज़े उन्हों पांच चीज़े इन पांचों में इस समय स्किज़ोफ्रीनिया है, split personality, एक है 99% American officials और दूसरे जो चाहते हैं, बहुत अच्छी दोस्ती हो भारत के साथ, वो भारत की ताकत समझ गए हैं, लेकिन एक प्रतिशत अभी भी है मैं, जिसको हम कहते हैं, shallow country का deep state, वो deep state चाहते हैं, यह हो जाया है, पागल लोग है, इनको समझ नहीं है, यह ही तो लोग हैं, जो आजकल के बुद्धन साब की सरकार को चलाते हैं, और कुछ लोग कहते हैं कि Kamala Harris, Kamala नहीं कहते हैं अपने आपको, Kamala Harris, वो भी जो है, अपने आपको deep state के, she is obliged to the deep state, यह कहते हैं, so everything went off as it should have gone, और जो pinpricks हैं मैं वो आते रह हैं, अभी तक American collective psyche से भूल नहीं पाए, कि अब हम super power नहीं रहे, अकेले, और भी उभर रहे हैं, अब जिस दिन यह accept कर लिया, तो उनके साथ बहुत अच्छा संबध हमारा होगा, 60 billion, billion Arab होता है, I still think in dollars, 60 billion dollars American companies ने भारत में invest किया, और 40 billion भारती companies ने अमेरिका में invest किया, इस का मतलब यह है, हमारी भी ताकत है, गो हैड, लेकिन सेर कहीं न कहीं यह बात भी की जाती है, कि अमेरिका जो है, वो चाहे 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 नहीं हो, चाहे पाकिस्तान हो, या कोई दूसरी कंट्री है, उसके जरीए कुछ ना कुछ ऐसी activities भी चाता है, जिससे बारत थोड़ा सा दब के रहे, भारत आगे तो बढ़े ही, लेकिन अमेरिका के बराबर ना है, या उससे आगे ना बढ़ने की कोशिश करें, अमेरिका किसी ने कभी नहीं चाहता कि उसके बराबर का कोई है, चीन ने कोशिश की थी, कि हम जी टू बनाएंगे आदी दुनिया, तुमारी आद लोग, अमेरिका is the greatest military power in human history, period, हमसे मुकाबला करने की कोशिश मत कर, जीनी बिलकुल खाम, डर्पोक है, बिलकुल खामोश हो गए उसके बाद, बिलकुल सही आपका analysis है, अपने level तक नहीं पहुंचने देगा, लेकिन अगर कोई दोस्त है, जो वो कहता है, अच्छा ये मेर हैं, आपको याद होगा, अमरीकी हमें कहते हैं, रूस को गाली दो, हमने का क्यों पहुंचने पर हमला किया है, हमने गाली ना दे तो क्या करोगे, तो उनका एक इंडियन ओरिजन का डेपिटी नैशनल सेक्यूरिटी अडवाइजर था बेड़ा, बेड़ा, इसका नाम में जाते हैं, हम लोग एक दुनिया चाहते हैं, जब सब बराबर रहा हम तो बात करते हैं, वासुदे वुकुटूबकर, पूरी दुनिया एक परिवार है, और मेरा परसनल मानना है बेड़ा, अगर ये सयुक्त राश्ट्र संग नहीं सुधरता, ये खतम हो जाएगा, ये आत साल की होगा हैं, कुटनीती में, मैं जिंदा रहूंगा नहीं ये देखने के लिए, वो नोस, वाट इस सम्थिंग आपकी भी उतनी आवाज हो, मेरी भी उतनी हो, जितनी अमेरिकर की, आए ब्रिटन की, दोस्तों, आशा करतों की वीडियो को अपने अंतक देखा होगा, औ अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिख कर जुरू बताएं, और एक बार फिर चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, आके माँ आपके से लेटिस्ट, इंट्रोस्टिंग और नॉलेज़बल वीडियो लाते रहें, तो चलिए, फिर मिलेंगे ऐसी किस जबदस्त और मज़ेदार वीडियो में तब तक अपना ध्यान रखिये, जै हिंद, जै भारत